अभी पेशेंट की हलत कैसी है? है इस टेवल दॉक्टर आप अपनी आखो को धीरे धीरे खोलने की कोशिश कीजिये लाइट की तरफ देखिये डरियमत आप हॉस्पिटल में हैं हम सब डॉक्टर्स हैं आपके ट्रीट्मेंट के लिए आए हैं आपके साथ क्या हुआता आप कुछ याद है आपका नाम क्या है राग हो जड़ा मीरर देना ये लीजिए तुम्हें दिखाई दे रहे हैं केन यू सी आपको अपने चेरा दिख रहे हैं जब आपको हॉस्पिटल लाया गया तो आप पुमा में थे हैं अज दो हब्दों के बाद आप खोश में आया हैं अब आप ठीक हैं चिंता की बात नहीं है ओके पीपल्स चॉइस अवार्ड पो एक्सिलेंस 2018 बेस सुरक्षा का अवार्ड जीतने वाले मिस्टर माइल वागनम IPS पुलीस डिपार्टमेंट आप से चाहेंगे कि आप दो शब कहें आप सबको नमस्कार हुसेन बोल्ड के बारे में आप सब जानते हैं हमारे डिपार्टमेंट के सभी लोग अपना फर्ज बखूबी निभाते हैं आज मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि जिस अवार्ड के लिए हम सब यहाँ आए हैं ये हमारे डिपार्टमेंट के सभी लोगों के मनोबल को बढ़ाने वाला है मैं शुक्र गुजार हूँ कि 28 साल के सेवा के बाद ये पुरुस्कार मुझे मिल रहा है People's Choice Award for Excellence 2018 Best Call Taxi Service of the Year का अवार्ड जीतने वाले पहली बार नहीं, लगातार सात्वी बार अवार्ड जीतने वाले गरुड कॉल टाक्सी ओनर मिस्टर अलगर को अवार्ड लेने के लिए आज मैं इस मंच पर आमंत्रित कर रहे हूँ Thank you, thank you Mary, Garuda Call Taxi Company को ये अवार्ड सात्वी बार दिया जा रहा है Thank you so much इसी मंच पर अगले साल आठवी बार भी हमें याद रखियेगा हम ऐसे ही आगे बढ़ते रहे हैं, इसके लिए आप सबका प्यार ज़रूरी है इससे भी बेतर सेवा आपको दे पाए इस बात का हम आपसे वादा करते हैं, धन्यवाद Thank you, sir आने वाले करी सालों तक ये आवार्ड आपको जीतना है यही हमारी इच्छा है और हमारी शुपकामनाएंवी अगला अवार्ड है इस साल के बेस्ट राइटर के लिए और बेस्ट राइटर का अवार्ड जीतने वाले हैं, Mr. Mahindran नमस्ते, sir विनायक मेरा नाम है, गोकेप का CEO मैं आपसे बहुत इंस्पैर्ड हूँ आपकी वज़े से ही मैं इस बिजनेस में आया हूँ मेरी जिन्दगी का एक ही मकसद है, sir कि अगले साल इस एवार्ड को आपके हाथों से मैं लो और मैं ज़रूर लूँगा, बस आपका अशिर्वाद चाहिए बूट पुरुशृत्तम बोलियो मामा अगर तुम होटल शुरू करते तो पहला कौन सा काम शुरू करते जाहिर सी बात है, गल्ले पे बैठूंगा होटल तो मेरा ही होगा ना पहले बातरूम साफ करना सीख लो क्योंकि आने वाला पहले वहीं जाएगा आपने बुला है तो सही होगा मैंने बोला इसलिए सही नहीं है, मैं जो बोल रहा हूँ वो सही आज हमारे मुकाबले में दो टैक्सी लेकर के जो वो खुद को सीओ बोल रहा है वो दरसल हमारे धंदे को देखकर इस धंदे में आया है कह रहा था अगले साल इस अवार्ड को वो हासिल करेगा ये अमारे लिए गर्व की बात है ना आप जो बोल रहें वो सही है या आप बोल रहें वही सही है वो जो कह रहा था वो सही है 35 सालों में मैं इस धंदे में मेहनत करके आज इस मुकाम वे पहुचा हूँ दो दिनों में वो मेरी जगा पर पहुँचना चाहता है इसका मतलब मुझ में कोई कमी है कमी दूर करनी हो सर ओके सर ठीक ऐसे करूँगा सर क्यों जी कुछ स्मेल आ रही है न ना आध नो रही है क्यों तूमने ड्रिंग कर रखी है क्या ड्राइवर मैं तुम से पूछ रही हूं काडी रोक हूँ काड़ी रोक एमाँ पॉन करो जी पॉलीस को मुझे दड्र लग रहा है पॉलीस को फोन करना ने जब अना मंददक मेह रहा है। रोको! रोकते के नहीं रोकू! रोको! रोको! बापा मैं भी आपके साथ चलूँ। विपा रही है तो ले जाहिए ना ची? डीक है डीक है? मेरी प्यारी बंची है लो बीटो लीटो खॉलो चलो पापा आजै ूॉॉॉॉॉॉ ॉॉॉॉ आजा..intéगो..acked एए.. ओ.. DO owningAyamd.. खो.. año.. कोई होस्पिितल नेगा.. आजा..ाजा..ङ मादत करू Satwa.. क्टाम समय.. इसे ज्टी करू七.. सर में एसी पिद्वार का बोल रही हूँ ड्राइवर फरार हो गया है ट्राइवल करने वाले कपल की एज लगभग 50 से 52 की होगी शुआ बोल ये मिस्टर नागराजन हमारी कमपणी एक जिम्मेदार कमपणी है तभी तो ऐसे ड्राइवर रखें आपने ऐसी बात नहीं है किसी को भी अपॉइंट करने से पहले पूरी जांच परदाल करते हैं नाम गाउं माबाप बीवी कौन है बच्चे कितने है राशन कार्ड औ आपके पास शाम को न्यूस चैनल के डिबेट्स में इनी मुद्दो को लेकर अपनी कमपणी की तारीफ करेंगे बहले ही मेरी उम्मर 55 साल है लेकिन मेरा सी यू नौजवान है बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं तरक्य बहुत मुश्किल से मिलती है खबर के मीडिया में आने से उस एसपी से मैंने बहुत रेक्वेस्ट की थी उसके बाद भी उसने वो कानून के तहट जो भी एक्शन लेना चाहते है लेने दो ट्राइवर नशे में था तुम फिर से सारे ड्राइवर्स की आड़ी चेक करो नेक्स टाइम कोई भी ड्राइवर नशे में ड्राइव करता अजिए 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 अज वैनि और प्रशॉ। जब भूश्यक्र राउंड नम्र फाइव ड्रजुड्क आप राउंड फिय। अगरीग टाउंड ताउंड बूद्ट धर्शॉ अग्राइटकीज मैंगूई आपका बाइ? मैं, मैं पहले ही आगया था, बाहर था, अंदर अने में काफी टाम लगया, वहाँ ट्राफिक जायन था ना वह पापा, कितनी बार बता हूं, क्यों वो दिबा गाड़ी चला थे हो, नई गाड़ी ले ले लेनी चाहिए ना रागओ, यू डिड़ी ने बाइच अगया थे हैं यह यह एक चला हो अगया अगया यह मेरे पापा है यह मिस्टर विनायक हैं गो कैप्स के सीयो प्लस मेरे स्पांसर भी वंदर्फूल था नाइस था थे तो मेरा सपना भी बनाता था यह यह रोग्या थे है उन्स अगया कर कर लिया और रागो जैसो के एक्षिवेंट पर बहुत खुशी होती है और दास्ट वंडरफुल गद्लेस यू थैंक्यू सर्व स्टार्ट नहीं होगी पापा बहुत थक गया बॉक्सिंग के बाद याई क्यों नहीं मारते पापा इसके बाद कहां डाई मारू बालों के लिए नहीं नहीं प्यार से इस धक्का देंगे करके शुरू हो जाएगी कौन मैं तुम धत्का नहीं दोगे मुझे पहले से ही पता था वहां पर पैश लगा कर सफेद कपड़ों में वो जो पांच लोग खड़े हैं देखे तुमने वाइट टीशेट में उनकी टीशेट को काला कर दें क्या बॉइज कि यूबे ऐसे मायूस क्यों बैटा है गेट खोल नहीं सकता है मुझे तो अब वाच्मेंटा ही काम करना बाकी रह गया करवाल है वो भी वारी कार और इसका प्रण ओए छोट उमियां यहां आओ बड़े प्यार से बुला रहे हैं जल्दी आओ आजाओ मच्छर की तरह क्या और जाब हिन बेना रहेऊ देखो नहीं कुछ खास नहीं घर की मुर्गी डाल बड़ाबर इसे नहीं है मुझंसे बात करो अंकल इस कार का ड्राइवर में सभी बच्चे लोग आगे क्या प्रोग्राम है अंकल कल आपकी कार और मेरी साइकल की रेस लगा ले क्या अरे बापरे लिकिन एक शर्त पर हां बताइए थोड़ा स्लो जाना पड़ेगा अंकल मैं स्लो जाओंगा तब भी मैं जीतूंगा वो कैसे क्योंकि आपकी कार तो स्ट कि अगया है तु भी बिल्कोल इस है एक इस इरिया में कितने popular हैं तुझे पता है अबे दियृभी में इस गाड़ी की डिकी होता ही, हाँ, सनी होता, हम… एक बात बता, तेरे घर में ये फैन्स जाधा तेज बसता यह रेडियो अच्छे से तुगूम रहे है, देख कैसे हवा दे रहा है यह घूम के हवा नहीं दे रहा, बाहर के हवा साही यह घूम रहा है भाई इसको अगर हटा देगा तो खिड़की से जाधा आवाएगी क्या यार क्या यार पूरे घर को भंगार बना रखा है अच्छा है कोई गाने की किताब नहीं है तो फिर यह क्या है भाई केलेंडर तो बदलते हो ना यह हर साल एक ही को यूज करते हो अधमनी ओल्ड इस गोल्ड अरे अंकल गोल्ड बहुत ओल्ड हो चुका है आज कल प्लाटिनम डाइमंड चलता है अच्छा प्लाटिनम डाइमंड नए आए हैं आसा बोलने वाला यह पहला इंसान है तेरा दोस्त नहीं बैठ सकता सुन ओल्ड इस गोल्ड फोल्ड इस गोल्ड पोल के तेरा बाप ना किसी बोड़िया से तरी शादी करवाएगा फरस्ट नाइट तु कब्रिस्तान में मनाने वाला है तु चुकर यार देखना यह होगा तेरे लिए ही पद्मिनी राघव तुझे या इडली चाहिए उजक नहीं कार चाहिए पपा सब आपका मज़ा ऊड़ाते हैं सब लोग कौन अंकल कशुरू में जाने वाले हैं फिर इसे ले लेंगे हैं देखना ले लेंगे हैं जब आपने पहली पहली बार अपनी गर्ल्फेंड को छुबा था हो ऐसी फिलिंग आ रही है ना नहीं वो देख बॉटी जाने से पहले जैसे शकल बनाता ने तेरा बाब इसे शकल बना रहा है अभी तो चुक कर मैं जानता हूं इस बार पक्का कार खरी देंगे अर आप ते अपनी इज़स का जनाजा लिंकलता है देख आ गया निकालने के लिए सर ये कार आप खरी देंग पिछले चार महिनों से कार देखने के लिए आ रहे हो चाय कॉफी का हिसाब किया जा तो पांच हजार से ज्यादा होगा जी अस्ती के भी ना सर आप चिंता मत कीजिए आज तो फाइनली खरी दिलेंगे इतने दिनों में तो बाहु बली जैसी फिल्म बन जाती यार और तु सो इस इंडियाज फास्टेस मॉविंग मॉडल सो एकिन इंगे चलाता है स्लोई स्मॉविंग हो जागा सर इस कार ने ओसकार रवाड भी जीता है अगर आज ये डील फानल होती है तो 25 समोसा फिली देंगे सार खुशी में रिष्टधारों को समोसा बाट दीजेगा सर प्ल बाबा सीट ठीक नहीं है तो चैंज कर वासर नहीं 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 बेटा जब मैंने उस Steering वील को पकड़ा फड़ गया क्या नहीं वह उपर नीचे हो रहा था सीर्व उपर नीचे क्या मतलब वो को संदिल इंग हो नहीं है मुझे भी एक जबरदस्ट फीलिंग आ रही है कि इस जनब में आप कार नहीं ले पाएंगे करेक्ट पुर्याने समाने की साइकल में मोटर फिट करके मेटल बॉड़ी में चार टायर फिट करके चला रहे हुसे कब भी टार करोगे एक मिनट रुकिये बाहर वो जो ग्रीन कलर की गाड़ी खाड़ी है वो बहुत अच्छी है आपकी खटा रहा है हम उसीने चलते हैं देखो रागाव किसी दुन तुम्हारी कमाई से बिना इंस्टॉल्मेंट बिना लोन के जंजट में पड़े हैं इस कार में हमारी कार में सब कुछ है स्टीरिंग वील है नजर न लगे इसलिए काला धुआ भी निकलता है कमेडी मत किजिए पापा मैं जब भी पूछता हूँ आपको इकारन बताती है यह नहीं हो नहीं कार खरीद लो ना ओके बिटा सिंपल शब्दों में कहूं तो इस गाड़ी से तुम्हारी मा को बहुत प्यार था सेंटिमेंट दिखा रहे हो राघाव जब हम पहली बार इसे खरीद ने गए बुझे यह पसंद नहीं आई थी इसका कलर भी पसंद नहीं था लेकिन तुम्हारी मा को यह पसंद आई पता है इसे खरीदते समय तुम्हारी माने मुझसे क्या कहा था उसने कहा कि इस गाड़ी को हमेशा आपने साथ ही रखना। आज वो तो नहीं, पर गाड़ी मेरे साथ है। और हमेशा है। अब तुम्हें समझ में आया एक मिनट, एक मिनट, मोबाइल बज रहा है। देखता हूँ, किसका कॉल है। ओ, रामू। हलो। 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 एक मिनट, एक मिनट, सुनाई नहीं दे रहा। स्पीकर पे डालता हूँ, रुको। हाँ, बोलो। कितनी बार कहा है तुस्से, अपना फोन बदल दे। नहीं तो किसी दूसरे के फोन से, मुझसे बात किया कर। चल अभी फोन रख। अरे अरे रुको, ये क्या, फोन रख दिया। पापा, इस फोन का भी कोई सेंटिमेंट है क्या। नहीं नहीं। नहीं। बिल्कुल नहीं। गुड। फाइनली नया फोन। पापा, राम अंकल ने आपका कितना मजग उड़ा है। बहुत। उनको फोन करके आप एक सीन बनाइए। कैसे बनाओ, मुझे ये चलाना नहीं आता। ये, लाउट स्पिकर पर डाण। करेक्ट ये, तेरे पास वीडियो कॉल है, ट्विटर भी पूछिए। क्या कर रहा है, पहले फोन तो उठाने दे। तुझे भी नहीं आता। कितनी बार तुझे कह चुका हूँ, इस फोन से मुझे सुनाई नहीं देता। फोन रख। रामू, चुप कर, मुझे सब साफ सुनाई दे रहा है। अब तू बता, तेरे पास वीडियो कॉल है क्या। इंस्टाग्राम है क्या। इंस्टाग्राम है क्या। कड़क वीडियो, कड़क वीडियो है क्या। यह क्या बुलवा रहे हूं मुझे, दोस्ती खतम हो जाएगी। मैं समझ गया कि यह फोन तेरे बेटे ने दिया है। अब तो एक काम कर, उसी से कहकर एक नई कार खरिद वाले, सारी परेशानी दूर हो जाएगी। अरे बापरे, लगए किसी की डिकी आउट हो गई। कुछ नहीं हुआ, अपनी डिकी जलामत है, शुकर है। मैडम, यह आपकी है। इसकी पीशे वाली आँख तो हमेशा के लिए बंद होगे। रुख जाताच, अभी बताते हुए। क्या करेंगी यह क्या करनी है। अपना नाम बताओ, अपनी डीटेल्स बताओ, अभी फेस्बूक और ट्विटर पर तुम्हारा पुरा वीडियो डालती ह। और ने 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 फिर यह तो सब वाइरल हो जाएगा। तो चली, लाइसेंस दीजें। तुम्या बड़ी लॉयर हो? मैं लॉयर नहीं हूं मेरे पापा बहुत बड़े लॉयर है ठीक है ओके एक छोटी सी गलती हो गई और गाड़ी ठुक गई ज्यादा नुकसान नहीं हुआ क्या वेरी गुड और अब विदिन टू आवर्स आप मेरी गाड़ी ठीक करवाकर ऑफिस पर भिजवाएंगे यह यह मेरी गाड़ी है तुछ से स्टार्ट नहीं होगी हां हां स्टार्ट हो गई मेरी पद्मीनी दोखे बास किसको बोला तुमको नहीं मैंने अपनी पद्मीनी को कहा जाओ ना गाड़ी ठीक करवा तुम मेरी गाड़ी ले जाओगी मैं तुम्हारी गाड़ी लेकर कहां जा बात मानिए सर आप अंदर नहीं चाह सकते हैं अभी तक हम 42 अप्लिकेशन्स डेवलप कर चुके हैं और लगबग सब महीं हमें सक्सेस मिली है लेकिन अब जो हम करेंगे वो अलग होना चाहिए है ना तो अब जो आप हम डेवलप करेंगे उसका यहां पर मधू काउन है मधू तू ही है क्या तू मधू है क्या है उसका नम सूरेश है यह मैं जानता हूं तू मधू है नहीं चलिए नंबर दिए त्रू कॉलर में चेक कर लूंगा यह त्रू कॉलर इस्जूसमी कौन है आप लोग बिना पर्मिशन के ऐसे अंदर कैसे गुजग गये चलिए बाहर च क्या प्रॉब्र में तुमारी आपकी बाइक रेडी हो चुकी है वाट वो आज मिस्टर चंद्रमॉली ने कार से आपकी बाइक को ठोका था डिक्की भी टूड़ गई थी हां तो फिर नहीं मैं रागा हूं चंद्रमॉली जी का बेटा मेरे पापा ने जो किया वेरी बैड ह वर्स्ट बिहेवियर ऐसा भी कोई करता है क्या ठीक है चाबी दो चाबी चाबी एक्चुली आपका चेन पॉकेट और बैक ब्रेकर टूटा हुआ है मैकेनिक ने बोला है सो चाबी भी मैने उसी को दे दी है उसे जब वो रेडी करेगा तो तुरंत अपने हाथों से मैं आप आपकी क्यों बदल रहे हैं अब बिकाउज आ लव यू वाट या तेजगारी चलाएगा अशब ना मजाग सूझ रहे हैं दिमाग नहीं है एक थपर मारों गीना सारी अकल ठिकाने राएगी तुम जैसे आवारों को बहुत अच्छे से जानते हैं लड़की देखिने क लड़की को डोस देने गए थे लेकिन खुट डोस लेकर आये हैं नहीं देखिए आज डोस देते था तो आज ही खतम हो गया होता शादी करके घर पे लेके आज आए जाएंगे तो डोस देते रहेंगे पपा सार यहां गाड़ी में खड़िकीजिए सार अच्छा तुम में भी यह बुक पढ़िये हैं जी पढ़िया बात है बहुत अच्छा है राइटर इस स्मार्ट सेरों हाई रभू तुम कब आए तुम्हारी ही बातें चल रही थी यह बिना अगलाउस के पंच मारा करता था यूनो माई डियर बच्छपन में ये रागव बड़ा ही शरार्ती था इसकी हरकतों के बार में क्या बढ़ाउस होने है जाओ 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 कि है तीस दिन तुमेरे पीछे गूमा और उसके बाद गायब हो गया अगर मुझे भी तुझसे प्यार हो जाता तो छोड़ देता मुझे भी इसी तरह कहीं जा में शिछा और दस दिन मेरे पीछे गूमने ही सकता था ऐट मैं उसे प्यार क्यों नहीं करती पूछ नहीं सकता था जग्रा करना नहीं आता रिक्वेस्ट करना नहीं आता फिर प्यार कैसे करेगा तुहां कहीं पर भी जा किसी के पास भी जा लेकिन अगर एक और बार मेरे पास आकर I love you कहाना जान से मार दूगी करना जान आ यहां डिखना रेक्लेस पहना था अच्छा था ना जा डिखना टान आचे थी अच्छी थी आजिमेंड भी लाजवाब था बात अच्छा लागा भात अच्छा लागा पापा मुझे आइस्क्रीम खानी है क्या हुआ भाई गाड़ी क्यों रोक दी क्या हुआ कुछ बोलो भी यह क्या करें हो तुप कहले उतारे कोल क्या क्या करें चुप चापते कहले उतारे यहां उतारे खिए तुप लिचाव भाई मिद के पापते खिए मिदे बॉल डीचाव भाई भाई कि दोषे एकड़ा भाई भाई बबाद के लिया वाई ब्राई ब्राई जी प्योली बताई चाटो उसे, मेरी बच्ची कल रात हुई घटना जिसमें गो कैप के ड्राइवर ने सफर करने वाले पांच लोगों का खून कर दिया इस पर कॉल टैक्सी ड्राइवर वालों ने आश्चर रिवेक्ट किया है पिछले हफते ही तुमारे जिएम को वान किया था अभी एक हफता भी नहीं हुआ और कल रात में चार पैसंजर्स की हत्या कर दी गई और तुमारा ड्राइवर जिर्म करके फरार है पता नहीं ये सब कब तक चलेगा जनता की सेवा करने वाली कंपनी जनता को सुरक्षा नहीं दे सकती? उस कंपनी पर क्या अक्शन ले रहे है जनता मुझसे पूछ रही है अब मैं आपकी कंपनी पर लेगल अक्शन लेने को मजबूर हूँ इन दोनों घटनाऊं में जो दोनों ट्रैवर्स थे उन्होंने रिसेंटली अपनी कमपनी जवाइन की थी इसमें उन रहवरस की गलती है जिन्होंने उन्हें रेफर किया था या उस कमिटी की गलती है जिन्होंने इसे रिक्रूट किया कल सबकी मीटिंग बुलाओ और एक दिन के लिए कोग कैप सर्विस को क्लोज करतो हूँ सर इससे पहले की कोट हमेशा के लिए क्लोज करे उससे अच्छा यही होगा मेरा नाम कुमार है सर बेज साल से गाड़ी चला रहा हूँ दारू, सिगरेट ऐसे कोई गलत आगत नहीं है मुझ में मैं पहले भी चार-पांच ट्रैवल कंपनी में गाड़ी चला चुका हूँ आप चाहे तो उससे मेरे बारे में पूस्तक प्रेश है मेरा नाम सतीश है सर तीन साल से ड्राइवरी कर रहा हूँ मैंने अभी तक एक भी एक्सिडेंट नहीं किया है सर पूरे शहर की पुलिस तुझे धून रही है कार में, ट्रेन में, फ्लाइट में क्यों? तुरे बचने के चांसिस बहुत कम है लेकिन मैं तुझे बचाऊंगा तेरा परिवार दुखी नहीं होना चाहिए अब मैं क्या करूं सर? और ये काम जल्दी होना चाहिए बहुत जल्दी होना चाहिए तेकाद घटना और घटनी चाहिए अगला कांड कौन करेगा? तू तयार है ने इसके लिए? मेरा नाम रागव है सर के साथ मेरा अपॉइंटमेंट है उन्हें इन्फॉर्म कर दीजिए ना बन सेकेंड हलो सर मिस्टर आगव आपसे मिलना चाहते है हम ठीक है अंदर भेज़ दो हलो सर प्लीज कम आओ हाई रागव बैठो थैंक्यू सर हाँ तो बताओ बैंगलोर में हमारा स्टेट लेवल पर मैच होने वाला है उसकी स्पांसर्शिप के बारे में तेखो अभी कमपनी में बहुत प्रोब्लम चल रही है पता है सर मैंने भी पेपर में पढ़ा है I am sorry रागव सर एक्चुले ऐसी सिचुएशन में कुछ डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ सो यू कन ट्राइविद समवन एल्स सॉरी हलो यार अगव स्पांसर्शिप नहीं मेले बाबा ओ वेल कोई बात महीं सुनो बिटा बॉक्सिंग के फिल्ड में नेशनल लेवल पर तुम्हारा नाम है तुम बहुत टेलेंटेड हो बिटा ये नहीं तो कोई और स्पांसर मिल जाएगा बिटा चिर आप डोंट वरी बिटा ओके पापा अब क्या करू कुस समझ में नहीं आ रहा है मुझे इक बात समझ नहीं आ रही है रागव सिफ चैन नहीं है क्या तमिल नादू में सिफ विनाया की स्पॉंसर करता है क्या हमें कहीं और भी च्राइख करना चाहिए मैं कोई क्रिकेटर हूँ, जो बड़े-बड़े बिजनेसमेन स्पॉंसर करेंगे, मैं सिर्फ एक बॉक्सर हूँ, उतनी इंपॉटन्स नहीं है हमारी मेरी बात सुनो, किसी एक पर डिपेंड होने वाला ये खयाल दिमाग से निकाल दो करेंगे, अगर लेट हो जाओगी, तो घर से फोन करेंगे, अच्छा ठीक है, यह खीक है, मैं ने कलती हूँ, है वे फ्री होते ही पुझे फोन करना तो, हाँ? यह, बाइ, बाइ मैं ने मीज रीक पोन करेंग हुनÁ करेंगे, जाओवी राटा甚ा ठीक होना पिलisen थीक है, मैं अजिए टू हो जाँना करेंगे, कर्णाह ओर अमाह करेंगे और इंसरेंस कहा है सोरी सरउ घर पर ढूसेंस नहीं इसलीब मुझे पकड़ा तुम रागौ हो ना जी हाँ अब रहे बोगल के फ्रेंड हो तुम का बॉब जानका आँ चाल तई अरे इनको जाने दो ना जी सर देखो पहचान अपनी जगह है फायन बरके चले जाओ यह सर रूल सार रूल्स ज़रूर सर रागो आपको नमस्ते बोलना ज़रूर बोलूर हाँ ओके ही बेबी मधू कहा हूँ अभी नहीं अभी रास्ते में ही हुआ लेकिन एक्जाक कहा पर हालो हालो ब्रेज की तरफ से क्यों जा रहे हो ठीचे के रोड ठीक नहीं है मेडम ठीक है मैं घर पहुंच के कॉल करती हूँ ठीक है कुल करता है कि अवार आओ रागत क्या हूँ आओ वाट बेठो मेरी इतनी याद आप आरी थि क्या कुल क्या चलो गर्म गरम डोसा कालो बिटा किस सोच में पड़े हो थाली में सब वैसे का वैसा है अभी तक कुछ खाया ही नहीं इस थंडे डोसे को रहने दो ये गरम डोसा लाया हूं तुमारे लिए इसे खाव भूख नहीं कैसे भूख नहीं यंग मैं ओ येस, यू आर अपसेट, स्पांसर नहीं मिला इसलिए ना, करेक्ट, डोंट वरी माय बॉय, मेरे पास चराग का जिन है, ये लो, ये लो, विजिटिंग कार्ड है, डोसा समझ कर खामत लेना, पापा, गरुडा कॉल टैक्सी कंपनी के M.D. का विजिटिंग कार्ड है, कल वे दस बजे, जाओ और मिलो, आपको भला मैं क्यों स्पांसर करूं, आपको फेवर करने से मुझे क्या फायदा होगा, बताईए, सर, मैं यहां आपका फेवर नहीं ढूंडने आया हूँ, नॉर्मली आप जीते हुए घोड़े पर ही बैट लगाते हैं, लेकिन क्या एक ब जीतने वाले घोड़े पर आप बैट लगाना चाहेंगे, तो तुम्हें लगता है मैं रिस्क लेने से डर रहा हूँ के, सर, अगर आप डरने वाले इंसान होते, तो आज इस सीट पर बैठे नहीं होते, मिले हुए चांस को इस्तिमाल करके ही आप इस जगा पर आये हैं, सर उसी तरह अगर आप मुझे भी एक चांस देंगे, तो आपको निराश नहीं होना पड़ेगा, सर, यकीन से कह रहा हूँ, नाम क्या बताया अपना, रागाउ सर, यही एटिट्यूड, टूर्नोमेंट में भी तुम्हें दिखाना होगा, ओके, सर, तैंक्यू सर, एस, जिमा खराब है क्या, ऐसे बात कर रहे थे, जैसे अभी उटकर उन्हें पंच मार दोगे, ऐसे जगणा करके बात करने की क्या ज़रत थी, जानती नहीं हो, मैं एक बॉक्सर हूँ, जगणा करना तो मेरी फितरत है, हम, हम, छीक है, तुम सही कह रहे हो, अब जल्दी से पापा को उदास लग रहा हूँ, एए, ये क्या आँखे फाल फाल कर देख रहे हो, कौन चाहिए तुम दोनों को, ओ, मिस्टर चंद्रमोली, वो इस समय घर पर नहीं है, मैं उनका यंगर कॉजिन ब्रदर, मंत्रमोली, हाँ, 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 I know both of you, तुम हो, हैंडसम यंग मैन, उनके सन, रा हाँ, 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 ह नोगई दोल सो तरह यह वुए हिए झनी इस प्व मेई सब्सुह। भुण भांघा नहीं करेंगा संथ्य कोते शेडु कीजिए के जा शेड़ा सब्सक्राइब प्लीज दोस्तिक अब मेरी शानी अने वाली है मझे जोड़ दो पंध कर आपना आप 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 अब इस लड़की और कार को छोड़ कर भाग जाओं क्या अब तो अरेश्ट हो जाओं भाई मैं जो कह रहा हूं वो कर पहले उस लड़की का काम तमाम कर दे हैं कि ठीक है भाई वो लड़की रोज की तरह अपने ओफिस से घर जाने के लिए गो कैप्स में ट्रावल कर रही थी ड्राइवर ने अचानक एक जगा पे गाड़ी रोकी तो उसने पूछा क्या हुआ हैलो हैलो ब्रेज की तरफ से क्यों जा रही हो बिना कोई जवाब दिये ड्राइवर लड़की की साथ मिस्बिहेव करने लगा इस बिल्डिंग के नाइट सेक्यूरिटी वाले ने इंफोमेशन दी और हम यहाँ पर आ गया है लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम लड़की को लगातार को क्या ज़ियों में हो रहा है अब राधों की वज़े से शहर के लोगों में डर बैट किया लोगों को दरनी की कोई बात वाद नहीं है क्या अक्शन लिया जा रहा है मैडम हमने 45 बेज का नोडिस इशू किया है उसे जाड़ी रखना या बंद करना है कोटी देस करेंगा सुना है आप लोग कंपनी के CEO को अरेस्ट करने जा रहें क्या यह सच है मैं जलता हूं पापा ओके खाना खाने के लिए पासवाले धाबे पर जाना ओवरनाइट जागना ज्यादा टेंशन लेना मेडिसिन ना लेना यह समने होना चाहिए ओके पापा आपकी हेल्थ आपको ही सम्हालनी है ओके पापा ओल बेस्ट मैसान विन ओके मधू तो मैं चलू आने में मुझे लगभग तस दिन लगए सारी मुअबबत की बाते जल्दी कर ले नहीं तो तू लेट हो जाएगा चुकर यार सुभा बिना भूले ब्रेकफस्ट कर लेना तो अब तो निकल चुपना मैं स्टेशन छोड़ने आऊ या नहीं अब अभी निकल यह लोटते बाद इसको लेते आईएगा तो फिर चलो तुम्हें घर पे छोड़ दूँ अंकल मुझे आजी पहुचना है अरे हाँ यह भी सरी है अब फिर तुम्हें चल कर जाना पड़ेग तुमसे बहुत उमीदे हैं राखाओ एक बात याद रखना आज से साथवे दिन तुम्ही चेंपियन बनोगे समझे ड़न कुछ दिनर तुम्हारे रूम पे ही आ जाएगा सिर्फ सलाद मैं फ्रेश होके आता हूँ कुछ है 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 थांक्स पसंद आया बहुत तेरी हर एक पंच से यह पता चलना चाहिए कि तू कौन है क्यों कि गर्फ्रेंड यूज़ी जगणा मत करो जगणा मत करो यसी बोलती रहती है और तुम केती हो कि जगणा करो मुझे तो जगणा पसंद है गले लग कर लिपट कर बहुत मिस्स कर रहा हूं तुम्हें मैं तुम्हें याँ पर आना चाहिए था तुम मुझे साथ लेकर ही नहीं गया हो बुलाया होता तो आ गई होती बोला तो होता सब कुछ एक लड़की नहीं कर सकती तुम कब आगे बढ़ो गया हूं ठीक है अभी बुला रहा हूं आजाओ ठीक है दर्वाजा खोल अच्छ दर्वाजा खोल अंत्रा आओ यहां कैसे आगी मैं तुस्ते तो पहले ही पहुंच गी थी अच्छ ठीक है एक और सर्प्राइज है क्या यह क्या है तो यह है मेरा कमरा ओ ओ तुम्हारा शैतान सच में लड़कियां लड़कों से बहुत ज्यादा थेज होती है अध्यों अब जगडा करें क्या जगडा किस तरह का जगडा चाहती हो गिर के करना है यह लिपट के यह गले लगकर कोच ने देखाना तो दोनों को मार देंगे तो तो सह में मेरा ध्यान पटका रही हो कोच यह गेट आउट गरपर ही हो ना येस जो हुआ वो सब अपने बेटे को बता है रागव के पास आज ही मैं चंदरमोली हलो क्या हुआ हां एक मिनिट मैं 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 तुम्हें बाद में कॉल करता हूं ओके ठीक है है तुम दोनों तुम दोनों यहां कैसे तुम दोनों तो क्या है यह कैसा सप्राइज है पापा, डबल सप्राइज हाँ? इससे आप नहीं चौक योंगे, लेकिन इससे जरूर चौक गए होंगे है न? अपनी कार, मेरी महनत का तोफा, किसे से उधार नहीं लिया, मैंने बैंकलोर नहीं लिया, किसी को भी जवाब देने की ज़रूर नहीं पड़ेगी पापा बैंगलोर में, मधो ने मुझे गलव्स गिफ्ट किये थे पापा, और उन गलव्स की वज़े से ही मैं ये टूनामिन चीट पाया, और उस बदलोत ये खूबसुरत कार मुझे गिफ्ट में मिल गई, यूनो वाट, तभी मैंने सुचा, कि पूरी लाइफ, वही गलव्स पह खड़ी रहेगी, और सिफ खड़ी नहीं रहेगी, एवरी वीकेंड इसी कार में ड्राइव के ले जाएंगे, या, जाएंगे, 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 या, पापा, आप सोए नहीं, नीद नहीं आ रही है क्या? ड्राइव के लिए चलते हैं, ड्राइव? वो भी इस समय, नहीं गाड़ी, नहीं ड्राइव, ओके? पद्मीने में आकरी सांस तक आप उस पदमीनी को नहीं छोड़ेंगे वन ड्राइव तीन बजे पापा और बेटा नाइट ड्राइव कुछ तो मिसिंग लग रहा है पापा आपकी एनरजी पहले जैसी नहीं है कुछ परिशानी है क्या यह यह जाइए यह जिए यह जाइए है कुछ तो तुट अजे जाइए खिए खिए गष्ड़िक में यह जाम जाइए जह भी नहीं है यह जाइए यह जाएए ऑपकी एंग कर दो कर दे में है टूंस कई जना घटूर्स जब हो बाह्ँ दो लग Cum रगर खज calculating रगर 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 क Natalie Ram प्रव में ... क्या安 प्रव प्रॵwn और विय्ग प्रव और प्र क company जर के हुआ मेत वियRon कर दुन करूंगvos ए करिंग कर दुन कर रागहव, रागहव, मैं जो बताने वाला हूँ, सुनकर शायद डर लगे, बट ऐसे डॉक्टर बताना ज़रूरी है, एक्सिडेंट में ब्रेन और आँक को कनेक्ट करने वाली ऑप्टिक नर्फ डैमेज हो गई है, इस कंडिशन को मेडिकली ऑप्टिकल और्ट्रोफिन कहते हैं, अब फ्यूचर में आपको ऐसे ही दिखाई देगा, आप मेन दो फिट से ज़्यादा दूर आप देख नहीं इसके बाद ये ऐसे ही रहने वाले हैं, आप अम लोग उससे अभी मिल सकते हैं क्या, ओ येस, ज़रूर। कौन है, डॉक्टर, बहु हो यार, अरे तु, अरे पापा क्यासे हैं, महड्यो, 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 अरॉर। महड्यो, महड्यो, महा दोना प्रुट। क्यों कुश्मत अěगा, руख घग्यो, महड्यो बड़ो, बड़ो, बड़ो मैं इंस्पेक्टर मुकीम हूँ, सिटी पुलिस टेशन से आ रहा हूँ, मुझे फॉर्मेलिटी कंप्लीट करनी है, इस पर एक साइन करना होगा, एक्सिडेंट केस के लिए जरूरी है, दो दिन पहले भी मैं आया था, लेकिन उस वक्त ये होश में नहीं थे, ये एक्सिडें और इस पर साइन कर दीजे, रागव से साइन ले लिया है सर, उसको मुझे बार में कुछ पता है, नहीं नहीं सर, वो इसे एक्सिडेंट ही समस्ता है, उसे कुछ शक नहीं है, ऐसा कुछ होगा तो पताना, ठीक है सर, मैं ध्यान रखूँगा, अभी आप घर जा सकते हैं, लेकिन रेस्ट की बहुत ज़रुरत है, बलर दिखने वाली चीज़ों को गूर के मत देखेगा, नेक्स्ट वीक इन्हें चेक अप के लिए फिर से लाना होगा, पापा, यह सब जूट है ना पापा, आप फिर से आज आओगे ना पापा, यह सब सच नहीं है ना, प्लीज बापा, मैं के ले नहीं रह पा रहा हूँ, इसके बाद में आपको कोई कंट्रोल नहीं करूंगा, आप पुरा ना इफोन यूज़ कीजिए, बालों को डाय भी मत करना है, पादमीनी में चलते हैं बाबा, एक बार भी मैंने अपनी पादमीनी को दिखका नहीं दि एक बार जाना चाहिए, आपके साथ लॉंग ड्राइब पे, मुझ से नहीं हो रहा है, बाबा, आपको एक बात पता है, बाबा, मैं, मैं बॉक्सिंग नहीं कर पा रहा हूँ, बाबा, दो फुट से आगे देख नहीं सकता, अकेले घर में अंधे की तरह रह रहा हूँ, प् प्लीज, मुझे चोड़ के बाबा, प्लीज, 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 प्लीज मेरा मूड ठीक नहीं है मुद्धू मैं तुम ऐसे नहीं देख सकती राघव पॉक्सिंग रिंग में तुम मार खाकर गिर जाता था लेकिन पर दुबारा उठकर जी जान से लड़ता था तो वही राघव है ना ये लड़ाई भी वही है बस अब उठ जा अब मैं ठीक हूं त तुम और कितने दिन यहां पर रहोगे जाओ घर जाओ जाओ मैं घर पर बता चुकी हूं इस ओके तुम लोग रुको मैं देखता हूं नमस्ते सर मैं भीष्म नगर सिमेट्री से आ रहा हूं सर ओरिजिनल डेथ सर्टिफिकेट डिलिवर करना है चीक है दो चंदर मॉली सर को ही दे सकता हूं इसके उनके सिगनिचर चाहिए आप उनको बुलाइए सर अंकल को कैसे बलो बैर वी की डेथ वी थी उनका सर्टिफिकेट है बैर वी नई नई हम लोग किसी बैर वी को नहीं जानते अचा सर चंदर मॉली सर का घर यही है ना हाँ है तो उनको बुलाइए न सर देखो भाई उनको गुजरे दो हपते हो चुके है ओ डेथ हो गई है सर ठीक है सर तो फि यह पापा का ही साहिन है वाट कहीं वो अंकल की दूर के रिष्टेदार तो नहीं आया यार नहीं या पर मम्मी की साइड के मम्मी पापा की शादी होने के बाद मां के साइड से कोई हमें देखने भी नहीं आया लेकिन किसी को भी बताय भी ना राम अंकल से बात करनी होगी रागव बेटा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि एक ही दिन में सब कुछ बदल जाएगा डॉक्टर कह रहे थे कि तुम अब सिर्फ दो ही फुट देख भैरवी कौन है? कौन भैरवी? वही जिसके मरने के बाद पापा ने उसका अंतिय संसकार किया था वह बैरवी? रागाओ, अभी तुम घर पर जाओ, मैं बात में बात कर दो नहीं अंकल, मुझे चानना है पापा ने हमसे भी ज्यादा आपके साथ अपनी लाइफ की बातें शेयर की हैं अंकल प्लीज अंकल, बताईए तुम्हारी पापा ने उस रड़की के बारे में कई बार मुझे बताया स्यादा तर मैं और वो ट्रेन में ही सफर करते थे ट्रेन में? हाँ बेटा, पर वो चाहते थे कि इस बारे में तुम्हें पता न चले वरना तुम दुखी हो जाओगी हाँ रामू, अभी तक यहाँ बेट कर बुक पढ़ रहा है, मुझे तो लगा तु चला गया होगा, वाट हैपेंड तेरा बेटा तो तुझे नई कार दिलवाने वाला था ना? हाँ तो, तो मैं उसी का इंतसार कर रहा था कि नई कार आए तो मैं उसी से जाओगा मेरी पदमीनी के बारे में तो अच्छी तरह जानता है, वो रूक रूक कर चलेगी लेकिन मुझे कभी नहीं रूकेगी, तुझे पता है, दो दिन पहले पेट्रोल पंपर, यूनो, वाट हैपेंड, रूक गई क्या नहीं, रोक दिया गया सारे टायर्स की हवा चेक करो, ओकेगी, ओपेंड, कौँ, हाई, मेरा नाम भैर्वी है, अच्छा है, आप, मैं चंद्र मॉली, हेलो, आपकी कार बहुत अच्छी है, क्यों इसे पहले भी देखाया गया, नहीं, तो क्या, इसका कलर पसंद आ गया, अच्छा, आपकी कार बह यूसी, मेरे पास जितनी भी पुरानी चीजे हैं, मैं किसी को बेचने वाला नहीं हूँ, मिस्टर चंद्र मॉली, कुछ कहों, बुरा तो नहीं मानेंगे, नहीं, अगर आप ये गाड़ी ओनलाइन बेचने का प्लान बना रहे हैं, तो, मैं सोचूँगा भी नहीं, 20-25,000 नहीं आएगा, नहीं आएगा, अगर मैं एक लाग रुपए दू तो अपको मन्जूर होगा, तुम्हारे पास नोच अपने की मशीन है क्या, ये मेरी गाड़ी है ना, ये मेरी गाड़ी नहीं है, ओ, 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 कि डोकी डोकी, थांक्यू, वेलकम, वेलकम, चल जा, चल, पत्मिनी, नाग कटवाएंगी क्या, मिस्टर चेंजर मॉली, अब क्या हुआ, आपके गाड़ी की फोटो ले लू, अच्छी है, ओके, थांक्यू, ये वेलकम, अब, वेलकम, अब, वेलकम, क्या मैं जा सकता हूँ, फोटो भेजू क्या, कैसे, वाट्साप, अच्छा मोब मेरे फोन में, मुझे कुछ आता नहीं है, वाट्साप नहीं है, अब, इसर चेंडे मोरी आपका नमबर मैं ऐसे आपका नमबर मैं सेफ कर लिया है, उसके ठीक चार दिन बात, उस लड़की ने तुम्हारे पापा को फोन किया, हालो, है, है, ये, कैसे पता चला है, नापका मिस्टर चंजरमॉली येस स्पीकिंग हाई मैं बहरवी कौन उस दिन पेट्रोल पंप पर आपकी गाड़ी खरीदें के बारे में बात की थी तेरे कार की कीमत एक लाख रुपे येस वान लाख हां मिस्टर चंजरमॉली कौन अरे ये तो वही कि अगर मैं आप से पूछों कि आप यहां कैसे मैं तो यहां व्रट ट्रेंट पकड़ने आया हूं पदमीदी सर्विस टेशन में चोड़ाया आपका सर्विस टेशन रेलवे सेशन का पार्किंग लौट है आहा, देख लिया देख लिया पदमीनी की मर्जी होतो चलते हैं त Lorna यहां आकर रुख जाती है फिर मैं यहां से ट्रेन पकड़के ओफ़ेस चला जाता हूँ और यही से रड़ इंद anchor क्या कहा? नेरी पदमीनी पुरानी हो गई? अच्छा बताईए आप इस उमर में कितना चलती है दस किलोमेटर मैं इस उमर में बारा किलोमेटर चलता हूँ पनमीनी की थोड़ी उमर हो गए इसलिए यहां तक ही आती है मैं अभी ओके कहकर उसे यहीं पार्क कर देता हूँ ज्यादा स्ट्रेन नहीं जालता हूँ थेन आगए वाई-पारेन आगए बाई-बाई-बाई सर बैंक से लोन चाहिए था वो किछी बर बताया था न आपको तुम्हारा नाम नेरव मोधी है क्या कितनी बार बताहूँ सर मेरा नाम स्वामी नाथन है यहां, पता है, इसलिए मैं तुम्हें लोन नहीं दे सकता ठीक है सर्व तो बैंक में काम करते हैं आप अरे, यह क्या? आप छुप छुप कर मेरी बात भी सुन रही है हाँ, थोड़ी बहुत हाँ, मैं बैंक में काम करता हूँ और तुम मैं गरूरा कॉल टैक्सी में अकाउंटन हूँ इससे पहले तु कभी तुम्हें ट्रेन में नहीं देखा पहले टीकम नगर में रहती थी अभी अभी यहां शिफ्ट हुई हूँ आज मेना जॉणिंग टे है बेच आ रहे हैं वो लोग आल दे बेस्ट धीरे धीरे उन दुनों के बीच में फ्रेंड्शिप गहरी होती जा रही थी जिसे मैं महसूस कर रहा था अलो अब तक हलो नाम सेव नहीं किया ओ भैर भी सामने देखो ना कहां कहां मिस्सर चंडर मॉली अरे तुम बहां हो सामने होकर फोन कर रही हो मिस्सर चंडर मॉली मेरे पीछे ब्लाक शर पहने एक लड़का बैठा है कहां है कौन वो जो पीछे बैठा है अपने बारे में क्या सोच आ अपने बारे में वो क्यो अपने बारे में सोचेगा हम क्या उसके बारे में सोच रहे हैं नहीं ना किस्मत वाले हैं, एक बुढ़ा आदमी छोटी बच्ची के साथ मज़े कर रहा है कौन बुढ़ा? तुम? और छोटी बच्ची कोट Of course में सपने में सपने में नहीं सच में किसे लगी है, ये यांग बिमारी ऐसी बात नहीं है क्या? कौन सी बात? मुझे ऐसी खुबसरत लड़की को भगाने की नहीं सोचते हो? Of course सोचता हूँ हाँ? मगर कोई मिलती ही नहीं किसका फोन है? हाई रागव स्पॉंसर्शिप नहीं मिली पापा ओ, ताट्स ओके दियर दूसरी स्पॉंसर्शिप के लिए ट्राइ करेंगे चियर अब मेडा, I'll see you at home ओके? किसका कॉल था? रागव उसे गो कैप्स के एमडी ने स्पॉंसर्शिप प्रॉमिस की थी अब रिवर्स गयर डालकर कहता है नो स्पॉंसर्शिप कोई बात नहीं नहीं तो मैं ट्राइ करो किसके लिए, स्पॉंसर्शिप के लिए? हाँ, स्पॉंसर्शिप कल सुबह करुडा कॉल टाक्सी के एमडी अलगर से उसकी वाट? मीटिंग टिक्स करा देती हूँ उसे भेज़ दीज़ेगा, स्पॉंसर्शिप मिल जाएगी टायन ड्रेस ओके? रगव कोई इसा पसंद है क्या? नौ, पसंद नहीं है वाट? कहाना उसको पसंद नहीं है कह रहा था, इवनी में कोई बहुत बड़ी पार्टी थी यूवाँ तो सी? हाँ यूज यूज रियली अ ब्यूतिफल पार्टी बट थैंक्यू फर बट थैंक्यू कि फर्मालटी छोड़कर तुम भी आजाओ ना अच्छा लगीगा, ऐसा नहीं कह सकते अरे-अरे, वो तो बहुत मुश्किल है मेरे लिए इस वेरी इजी बोलिये, तुम आजाओ ओ, ओके, तुम आजाओ मताओ शाम को एक छोटी सी पार्टी है अगर आपके पास टाइम हो तो आप आ सकते हैं क्या आ सकता हूँ, लेकिन मैं ड्रिंक्स लेता ही नहीं पार्टी का मतलब सिर्फ पीना नहीं होता साथ खा भी सकते हैं खा सकता हूँ, वो मैं बहुत अच्छे से करूँगा अल्राइट, लेकिन कहाँ? हाई हाई, इस इस फॉर यू वाउ, थांक्यू, लेकिन आज मेरा बर्दे नहीं है मैंने हैपी बर्दे बोला ही नहीं पार्टी देकर स्पेशल गेस बना कर इंवाइट किया तो बर्दे ना होने पर मैं गिफ भी नहीं दे सकता क्या ये तो है, ये तो हम घर पर भी खा सकते थे आपके घर पर, तुम्हारे घर ओ, सॉरी, तुम्हारे घर पर, डिनर, हम दोनों खा सकते थे, पर डॉगीज डिस्रप करते तुम्हारे घर पे इतने डॉगीज हैं क्या घर पर नहीं फिर बाहर पास की घर में पडोसी की घर पर ओ दोस डॉगीज उन्हें भोखना है तो भोखने तो आप दीखने में बिलकुल मेरे पापा जैसे हैं रिदी हिंज फास आपकी गाड़ी खरीदने का रीजन भी वही था पापा के पास भी भी मौडल और सेम कालर की गाड़ी थी इसलिए खरीदने का मन था आपसे दोस्ती करने के बात पता चला कि आपका नेचर भी बिल्कुल मेरे पापा की तरह है ओके अब मैं आपको पापा कहकर बुलाओंगी ऐसा मत सोचिए क्या हुआ नाजिंग तुम्हारे पापा को क्या हुआ था अचली पात साल पहले हम लंच कर रहे थे अचानक पापा को चेस्ट पेन हुआ हम उन्हें हॉस्पचल भी ले गए डॉक्टर ने उन्हें देखकर कहा अचानक से लगा कि सब कुछ खत्म हो गया अकेले रहने की आदत से पड़ गई ऐसा नहीं लगता कि मैं बहुत ज्यादा बाते करती हूं आप भी कुछ बोली ना अगेल अगेल जापाया अगेल तो फर बिल अपिबर दीजे पांसर मिला मेरे बेटे को मुझे नहीं मिला लगता है बारिश आने वाली है तुम गाड़ी में बैठो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ पर यह सीट तौप की वाइफ की है ना सेंटिमेंट्स आपके इमोशिस जुड़े होंगे ना मैसे चंद्रमॉली कम यह कम यह चुप चाप गाड़ी में बैठो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ ओके इपर मेरी फटक से स्टार्ट हो जाना प्लीज क्या हूँ बारिशान जैसा लग रहा है इसलिए गाड़ी के अंदर बैठ जाओ छोड़ देता हूँ तुम्हें यही कह रहा था मैं यही कह रहा था बारिशान क्यों नहीं गाना सुन सते हैं क्या वो नहीं वो नहीं वो नहीं ऑरे नाइव दब्बा है प्लेएर नहीं यह सब किसी है इनुप यह हैर पिन है बाल को पीछे करके उसमें लेफ लेफ यहां से लेफ अ ओक बाइग ऑगय बाई बाई जाने के चार-पांच तिन के बाद रात के यही मुझे फोन किया क्या है यार इस समय फोन कर रहा है मुझे है क्या कह रहा है तू इन्हें मैं जानता हूं मुझे जाने दीजे सर सर पताएंगे यह नड़की कौन है और यहादसा कैसे हुआ यह मडल कैसा है जिसका फून हुए उसका नाब है भैरी ऑफिस के बाद जब यह घर जा रहे थी तब ही अगटना हुए हम मामले की तफेश कर रहे हैं क्या आप राजी को अरेस्ट कर लिया गया है जी गो कैब के ड पॉस्ट मॉर्टम रिपोर्ट आने के बाद ही बता पापा हुआ है सर गो कैब्स की गाडियों में ऐसी घटना है लगाता और क्यों घट रहे है इसके पीछे कारण क्या है आप सच कह रही है गो कैब से ट्रवल करने वालों के साथ यह चोथी घटना है इंक्वैरी के लिए एक अलग टीम बनाई गई है पोस्ट आज चालू है बहुत जल्दी सचाई सामय आज़े है पोस्ट मॉर्टम के बाद भैरवी का अंतिम संसकार तुम्हारे पापा ने ही किया रामू तरी बेहन का बेटा माध्वन ऐसा ही है ना हाँ यह साई है उससे मिलना है पर किस लिए सब लोगों का मानना है कि भैरवी का खोन उस ट्राइवर ने किया है माध्वन से मिलकर किसे सुपीरियर आफिसर को यह सारी सचाई मैं खुद बताना चाहता हूँ इसलिए अब यह सब करने से क्या फाइदा उसके बाद मैंने अपनी असाई भाणजे से बात की फिर तुम्हारे पापा डेपुटी कमिशनर से मिले वहलवी के केस में दखला अंदाजी मत कीजिए पर क्यों बात क्या है मामा मेरी बात को समझी है इसके पीछे बड़े बड़े लोग हैं डेपार्टमेंट के मेरे सीनर से जो मुझे कहा है वही मैं आपसे कहा है पर मैंने तुझे पताया ना वो चंदर मॉली की बहुत अच्छी दोस्त थी मैं कुछ नहीं करूँगा लेकिन चंदर मॉली नहीं मानेगा सब ख़त्ब हो जाएगा उस दिन मैं फोल पे यहीं सब बताने वाला था कि अचानक उस राद तुम लोग ड्राइप पे चले गए उस राद जो हुआ वो एक्सिडेट नहीं था बल्कि तेरे बापा को मारने के लिए ऐसा किया गया था ना रागो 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 राम अंकल का भांजा का ओम से पूलिस टेशन में मिलेगा इस बारे में मुझे ही नहीं, मेरे किसी भी सीनेर ओफिसर से पूछोगे, तो इसके जबाब किसी को भी नहीं पता, तुम्हारी पाबा ने मुझे कहा, तो मैं उन्हें डिप्री कमीश्टर के पास ले गया, लेकिन उनकी इस मीटिंग के बाद, मुझे एक फोन आए, और एकसे जबाद करने परने ट्राइवर कि यह फायर कुटे इसलिए उसे ए उसे कह defects किया, इसमें उसका एडरस है आए, कौन है, हाँ, तो का न है आप लोग कौन है जी बीज दिन पहले एक कार एक्सिडेंट हुआ था उसमें इनके पिता जी का देहान थो गया उसी के बारे में हम बात करने आये हैं दोस्त मुझे बाफ कर दो दोस्त मैं दस सालों से गाड़ी चला रहा हूँ पर ऐसे कभी नहीं हुआ था वक्षड उसन वे उससिन पाता रही के वह हो गया था मैं अबने बेटे की कसम के का कैथा हो मुझे बात लожां मुझे चर्सरा बाओ ले है भंद्यां जाने ने आफ यह बोलो भाई आए आ महाने बोलो वो रागा आप अचानक बरे घर पिया था कॉन चंद्रो मौली का बेटा आवाई भाई बहुझे देख्टे ही शौक हो गया दिमांग की घंटी ही उड़ गई थी आ फिर रोने का नाटा करके बेवकूप बना तुझ पर डाउट तो नहीं हुआ अरे डाउट के सवाल ही नहीं है एक निट भाई क्या है फोन भूल गयते हैं वहाँ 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 मणी हेई तुझो ये बात कर रहा था ना हमने सब सुन लिया चल पोन दे तुझ के लफड़ा के ना जाता है? बोलाना दे चल पोन दो उसको इस वाले को छोड़ना मार हॉँ प्युच जुझ के विया शहाँ ईए शहाँ तुझ Sara वख प्य वजिया प्युझ कि अचूर दो और बने खियू और प्हां अब बने और कि रिंग में था कि रह कि रहा हुआ। हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है सब लोगों का मानना है कि हैर्वी का खून उस ट्राइवर नहीं किया है इसके पीछे बड़े बड़े लोगों का हाथ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है अच्यर हुआ है आच फिरूच से थेलिख द्राइवर दीख दो ड्राइवर और देद M ठीक है आज आए उमसे, गेत आजे लेट में जाओ ये कैमरा फिक्स करने वाली बात किसी को पता ना चले है विनाएक हेलो सर रागहो, फोन क्या था क्या हाँ सर सॉरी, ओफिस मीटिंग में थोड़ा बीजी था कोई बात नहीं सर अगर आप फ्री हैं तो सर मुझे आप से मिलना है तो फिर घर पे मिल सकते हैं ओके सर इस सब के पीछे कोई तो है सर और उन लोगों का टागेट आप ही है अभी रिसेंटली जो भैरवी का खून हुआ था उस ट्रैवर को अरिस्ट किया जा चुका है लेकिन वो खून ट्रैवर ने नहीं किया था ऐसा मेरे पापा ने साफ साफ कह दिया था असली कातिलों को वहां से भगा दिया गया और किराय के लोगों को गिरफतार करा दिया उन मेंसे किसी एक को बाहर निकालके अगर पूछ ताच करेंगे तो सच्चाई क्या है ये हम पता लगा सकते हैं सर कोई चांस नहीं है इसे वैसे उसके उपाद साफ सेक्शन से है उसे बेल मिलना इंपॉसिबल है भैरवी इंसिडेंट से पहले एक्सिडेंट रॉबरी और उस लड़की का मरडर ऐसे पूरे तीन केस बने हैं सर रॉबरी करने वाले ट्राइवर खालीत को पुलिस नहीं पकट सके एक ट्राइवर जिसको बेल मिले वो आपकी कमपनी में काम करते था ना सर जो नशे में था उसे तो शायद बेल मिल गई है मैंने उसे बहुत पहले काम से निकाल दिया है सर मुझे उसका एड्रेस मिल सकता है सर जरा आप ये एड्रेस बताएंगे क्या विजय राओपुरम सीधा जाके राइट मारेंगे तीसरा लेफ ले उसके पास क्या कुमर ऐसा यहां कोई नहीं है सर 27 साथ से मैं यहां पर हूँ इस नाम के किसी आदमी को यहां नहीं देखा से सर रम एसारम कॉलेज के छात रहे हैं फानेल एर न पढ़ते हैं समझ में नहीं आ रहा कि क्या कर फुदहर कोट का फैसला आने वाला है पता नहीं क्या जज्जमेंट आएगा ऐसा लग रहा है सारे दर्वा से बंदो गए अगला कॉन फासने वाला है पता नहीं दूसरा कोई फासने से अच्छा अगर हम ही फास जाए तो मैं समझी नहीं देखो तुम्हारी आफिस में कितनी लड़कियां काम करती हैं मुझे मिला कर कुछ पचास होंगी क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ क्यों शहर में एक लड़की अकेले गो कैप से नाइट ट्रैवल नहीं कर सकती तो हमें ऐसी लड़की की तलाश है जो अकेले ट्रैवल करने की हिम्मत रखती है तब ही इस मसले का हल निकल सकता है और हम सॉल्यूशन ढूंड सकते हैं इसके लिए मुझे आपकी हेल्प जाहिए आपके पास होने वाली दो तीन मिनिट की हिम्मत ही है हम लोगों की ताकत है So that's why I'm asking आप पर इसको ठाने को तईयार है मेडम कैब आप नहीं बुखती है क्या हाँ जी झाप झाप पर झाप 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 पर चाने के शाप कि ये रूष नो एट झाल? कि ये ये टुम एट माद़ एट एट रूरा? ि ने ये टुमेट से को इड एट है ये फ्यों एट जोलिए तार एट एट है हुआ किस्के लिए ये सब कर रहे हो तुम्लोक? क्लो किस्के लिए काम करते हो? क्लो किस्के लिए काम करते हो? पुर्शोतम, करूडर कॉल टेख्षी उन्हें के लिए काम करता हूँ तुम यहां क्या कर रहे रहे, क्या हुआ सब खत्म हो गया भाई सब खत्म हो गया मतलब वो आ रहा है रेडी रहे छे फूट के डिस्टेंस पे अब तीन फूट मार दे फिल्ट थे आल प्रसे आल जया आल भाकर बढ़े आपए चला आपए जया आपए काम आपए जया आपए जया आपए वो रागाव जब मैं अंकल की कार को ठीक कर रहा था तो आंटी का रखावा समान मुझे डिक्की में मिला साथ में मुझे ये फोन भी रखा हुआ मिला जब चेक किया तो पता चला कि ये बहर भी जी का है और उन्होंने अंकल से जो भी बात की वो इसमें रिकॉर्डड़ेड है तो खुद ही सुन ले हलो सो कई क्या इतनी जंदी लो वे तुम कहाँ पर हो आज आज अफिस में कैसी बात वगा चली इस पर यकिनी नहीं कर बारा क्या हुआ ऐखर में गोगयर क्राउड़े हैं सब सोच रहे हैं कि वो ड्राइवर्ड़ अर्य हां या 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 अ या आइवर ये मेंबर अगया इन सब के पीछे मेरे MD, अलगर का असिस्टें पुरुशोतम है वाट? मिस्टर पुरुशोतम के अकाउंट में कामपणी के अकाउंट से तीन से चार लाक रुपए बिना मतलब के ट्रांसफर हुए है और वो पैसे गो-कैप के उन ड्राइवर्स के अकाउंट में गए हैं जिन्होंने क्राइम किया है वेड़ सेकंड भैर्वी, मैं कुछ समझा नहीं, वो भला ऐसा क्यों करेगा वही तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा इस बारे में बात करने के लिए मैं अपने सीनर की पास भी गई थी भैर्वी क्या हुआ किसी की आपन से किसी को भी पैस आ गया हूँ इस से तुझे क्या हाँ कौन है वहाँ, बताओ पुर्शतम बुल रहा हूं, ज्याधा टेंशन मतले, धरवी को खतम कर देता हूं हेई, कौन है महाँ ये मर्डर भी बेकार नहीं जाएगा हेई, हेई, क्या कर रहे हो ये भी गूग कैब्स क्राइम में किना जाएगा ओ, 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 मैं गॉड जाभी, कार के जाभी हेडवी, ओ, गौद दावकर दावकर, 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 दावकर पूझे जाने दो, बंचाओ, रुकिये, आप आगे नहीं जा सकते, रुकिये, जलिए, पीछे चलिए, नहीं, उपिछे जलिए, नहीं, इस नारी होसे सोब भी लेकॉर पूचाने लगी, इस घटना के बारे में अंकल ने में बताये क्यों नहीं? इस तरहीं होते हैं, इस तरहें, गईर काम हो गैं और गुचापssen कमपनी बंध होनी की हालाँ हैं, वर और विचलिए ईकाम गदो काम होसे अर भी ख़बरे में की पजिब होच मिर्चाहे काम होदी, तो इसका जिमेदार के एवट, अलगर ही हूदा मुझसे बद्दाम करने की कोशिष की जारी है। में इसका सामना दे रहे है। आज पर निकल ! तेकर लोना सेट और इसकी परते हैं। बिजनेस में मुझसे बद्दा लेने के चक्र में जन्ता के साथ बहुत बुरा किया। और अब जंता उससे बद्दा ले रही है, सचाही का पता ना चल जा, इसलिए उन्होंने तुम्हारे पापा को मार डाला, बहुत कमीना है अलगर, मैं भी आपसे वही पूछना चाह रहा था सर, आपका मेरे पापा को मारने का दिल कैसे किया, मार दिया सरापने, वो जिस कार से प्यार करते थे, उसे मेरे, क्या बूल रहे हो रागो, मैं, बहर भी कैसे मारी सर में बताओ आँ आपको, मार वे विए पुछने को में आपको की और बड़ायओ, मैं भी किरे एक यह सोच रहे हैं, सब सोच रहे है क्यों प्राइvर सिर्म पर यह सच नहीं है, इन सब के पीछे, मेरे एम ट अलगर कास्सितल्मर शुथतम है, किसके अकाउंट से किसको पैसा गया इससे तुझे क्या हूँ पुर्शॉत्तम बोल रहा हूँ फैरवी जाद अटेंशन माद यह फैरवी को खतम कर देता हूँ कहानी करेक्ट है ना तुभ एक्दम सही बोल रहा है लेकिन मुझे एक डाउट है अगर वो किसी से बात कर रहा था तो तुझे अलगर पे शक करना चाहिए था फिर मुझे पे क्यों किया जब लॉरे ट्राइवर की मौथ हुई थी उसके बाद उसकी बोड़ी उटी लटक रही थी मेरी आँखों को दो फुट दिखाई देता है लेकिन मिरर में मैंने तुझे क्राउस करते में देखा तब ही मैं समझ गया तेरा मेरे पापा के खोन से कोई ना कोई संबन तुझ सरूर है अगर आप अभी फ्री हैं तो मैं आपसे मिलना चाहता हूँ इस सब के पीछे कोई ना कोई है सर उस दिन तुझ ट्राइवर का अड्रेस पूछने के लिए कार से नीचे उतरा था तब ही मैंने तेरे कार में कैमेरा फिक्स कर दिया था सर उसके बात तो ने जिस किसे से भी बात की वो सब मेरे पास रिकार्डेट है कल मजड़ाई कोट में फैसलाने वाला है और हमारे पास सिर्फ एकी दिन का टाइम है रात तक मामला सल्टा के मुझे फोन कर पता नहीं अगला कौन फसने वाला है उस दिन तुने जो प्लैन किया वो हमने नाकामियाब कर दिया वो ट्राइबर हमारे कब से महा गिया और पुरुशत्म फसने ही भाला था कि बचने के लिए वो तेरी कार में जा बैठा वो पिरे कर दो किया दो फीट से जादा देखने सकता और हमें पकड़ने चला था वो सिर्फ दो फीट ही देख सकता है यह तो सच है फिर भी उड़ बहुत रहा है वह करूडा टैक्सी से गो कैप्स को ट्रांसफर होने वाले अकाउंट्स मैंने बिगार दिये हैं अब ड्राइवर पुलिस को अगर ये बयान दे दे कि इन घटनाओं के पीचे अलगर का हाथ है तो उसकी कहानी खतम हो जाएगी मेरा और आपका मकसद इसी से पुरा हो जाएगा आप क्या सोच रहें सर चिंता मत कर उसके लिए दूसरा रास्ता है क्या मेरा नाम पुरुशुत्तम है गरुडा कॉल टैक्सी के मडी अलगर का मैं असिस्टेंट हूँ तूने जो कहानी शुरू की थी उससे तो खुदी खत्म करना चाहता था इसलिए तुने पुरुशुत्तम से एक वीडियो रिकॉर्ड करवाया और उसे फेस्बुक पर त अलगर तो गया है उसके नाम पे एक और खुन मैंने बताया था ना कॉर्परेट वार में बड़ी मचलिया छोटी मचलियों को खा जाती है यहां का यही इंसाफ है अब क्या करना चाहते हो रहा हो मैंने मा को नहीं देखा लेकिन वो कैसी होगी यह मैंने मेरे पापा से जाना था मेरे पापा को तू लौटा सकता है क्या पापा पापा लगा रखाया या रखावचा रखाये यह इंस भापा देखा का मैंने मांध्व मुव्ट लेफट भ्लक रगवग अ बचलए रगार वज्या फ्लीज रगार वोज्छ रगा वोज्या प्लीज अर्गार वोज्य टुर रहूँ स्पारी केंप हे हे हाँ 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 टेखनोलोजी हलो तेखनोलोजी क्यों है तेरी अल्टाम है गया उसी ने आजया दिया वाई योगी हाँ स्वारी स्विठाल तो यह फिर दिखाई देता है ना हाँ यह जो हाँ ठास सारी बाते जान गया है, पर तरह बाप क्यों मरा पता है? और भी आने वाले कई साल ये अव़ड आपको जीतना है, यही हमारी इच्छा है और हमारी शुपकान नाएवी सर, आपने इस एवड को अकले साल जीतने की जो बात कह दी, इससे अलगर साब को बहुत बुरा लगा इसी वज़ा से उसने दस ट्राइवरों को मेरी कमपनी में हायर करवाया और उनसे क्राहिम करवाया ताकि मेरी कमपनी बंद हो जाए इतने भी घुरे आदमी नहीं है वो, उन्होंने ऐसा नहीं किया होगा सर तो फिर हम ऐसा करेंगे सर मेरी कमपनी में कंटिनिवस क्राइम्स होने चाहिए और इन क्राइम्स कर सिमेदार अलगर ही यह सब को यकीन दिलाना होगा पुल मिला के अलगर की कमपनी को बंद करवाना है कुछ उल्टा तो नहीं होगा सर देखो, यह कॉर्परेट की दुनिया है यहाँ एक बरबाद होगा तो ही दूसरा आबाद होगा ताकतवर ही जीतेगा एक नई जिन्दगी तुम्हारा इंतिजार कर रही है सोच के जबाब दो पुलिस के सपोर्ट से मेरा ब्लैन ठीक ठाक जा रहा था लेकिन तेरे बॉब ने इसे बिगाड़ना चाहा भैरवी को मारने वाला कोई गो कैप का ड्राइवर नहीं था पुरशुत्तम था अंकल बात हो गई न विनाया यहां एसा ही होता है उस दिन तेरा बाप और आस्थू सर सर अंदर कुछ होए सर तूने चुटी मांगी थी ना जा अंदर कुछ होए सर देख मेरे बात सुन ज्यादा वाफादारी से तुझे कुछ नहीं मिलने वाला जो कुछ भी मिलेगा मुझसे मिलेगा अब जा मुझसे यु कोई बाप बाप बा हुझसे वाप जो देंख कुछ takत जदे हो देंख कुछ हुआ हँ। हुआ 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 हय pasta हुआ हzing हुआ मेरा और आपका मकसद इसी से बुरा हो जाएगा आप क्या सोच रहे हैं सर चिंता मत कर दूसरा रास्ता है मेरे पास विनायक को जितनी जल्दी हो सके अरेस्ट करो गो कैप कॉल टाक्सी में अधी तक जितने भी अपराद हुए है उनके पीछे कंपनी के मालिक विनायक का ही हाथ है पुलिस ने इससे संबंधित सारे सबूती कठा कर लिये हैं जिन्हें वो अदालत में जल्द ही विनायक मेरी काम्याबी को अरदाश नहीं कर पाया लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा करेगा पता चला है कि गरुणा कॉल टाक्सी को हमेशा के लिए बंद करने के लिए ब्लान किया गया था और इस केस के अपराधी मिस्टर विनायक फरार है पुलिस उनकी तलाश के लिए जगे जगे चापे मार रही है ये सूचना हमें पुलिस विभाग से अधिकारिक रूप में मिली है खबरे लगादार जारी रहेंगी क्या किया था विनायक के साथ क्या रहेंगी मधू! हाँ, रगव? गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है. तो क्या करू? लाइटली, स्लाइटली, थोड़ा प्यार से, पीछे से पुछ करोगी तो स्टार्ट हो जाएगी. ओ, तो कार स्टार्ट करके कहां जा रहे हो तो? रगव, तो फिर से खुश है, तो हैपी तो सी यू लाइक दिस, माइ बॉइ. जिंदगी में कई बार ऐसा ही होता है. हमें लगता है कि परियों की कहानी में आने वाला कोई पक्षी हमें उठा कर अचानक उड़ने लगा, हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहता, और अचानक से वो हमें नीचे गिरा देता है, फिर दर्द होता है. लगता है कि हम कभी उठी नहीं पाएंगे, लेकिन इस हाल में भी जो उठता है, वही होता है, विनर, जैसे तुम हो, मैं जानता था तुम फिर से उठोगे. याद है, बच्पन में मैं तुम्हें हाथ पकड़के चलाता था, अभी भी मैं तुम्हारे साथ ही हूँ बिटा, एक पल के लिए भी अपने आपको अकेला महसूस मत करना, हर दम तुम्हें अपने कंदे पर उठाकर मैं चलता रहूँगा, सच क्याता हूँ बिटा, मैं तुझे छोड़कर कहीं नहीं किया रागा हूँ, साए की तरह मैं हर दम तेरे साथ ही हूँ, I will always be with you, I will never leave you, I love you so much, my son, I love you बिटा.